दोस्तों, जब भी हम मोबाइल लेने बाजार में जाते हैं तो काफ़ी चीज़ें हमेशा हर बार नहीं देखने को मिलती हैं। कभी कैमरे की बातें होती थी मोबाइल के बारे में, कभी मोबाइल की बैटरी के बारे में बातें होती थी, कभी सेंसर के बारे में बातें होती थी, कभी उसके लॉक सिस्टम के बारे में बात होती है, कभी प्रोसेसर के बारे में बात होती है। लेकिन फिलहाल दो नई चीज़ें आपको हर मोबाइल में देखने को मिल रही हैं। एक होता है screen refresh rate या डिस्प्ले refresh rate, दूसरा होता है आपका touch sampling rate. अब ये दोनों चीज़ें भी मोबाइल्स में नई आई हैं और इनके क्या फ़ायदे नुकसान हैं और आखिर में ये चीज़ें होती क्या हैं, इसके बारे में मैं आपको डिटेल इस वीडियो में बता रहा हूँ। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। स्वागत है आपका youtube channel newssapata पर। तो यहाँ मैं सबसे पहले बताऊंगा आपको screen refresh rate क्या होता है। एक्चुअल में screen refresh rate का मतलब है या डिस्प्ले refresh rate का मतलब है कि एक सेकंड में आपका मोबाइल स्क्रीन जितनी बार खुद को रिफ्रेश करता है वो उसका refresh rate होता है। अब ये refresh rate आपका हर स्क्रीन में होता है, मोबाइल स्क्रीन में होता है, लैपटॉप स्क्रीन में होता है, कंप्यूटर स्क्रीन में होता है, आपके एलईडी टीवी स्क्रीन में भी होता है। ठीक है, तो जितना ज़्यादा screen display screen refresh rate या screen refresh rate होता है उतना ही बढ़िया आपका मोबाइल होता है। ठीक है, अब इसको नापते कैसे हैं? इसको नापते हैं हर्ट्ज में। ठीक है, तो 60 हर्ट्ज के मोबाइल बहुत सारे मार्केट में हैं, लेकिन अब नए मोबाइल आ गए आपके 90 हर्ट्ज के, 120 हर्ट्ज के, 100 हर्ट्ज के, 140 हर्ट्ज तक के मोबाइल आपके बाजार में आ रहे हैं। ठीक है, दूसरी चीज होती है आपके touch sampling rate. ये touch sampling rate क्या है ये भी आपको समझना जरूरी है। What is screen refresh rate या what is display refresh rate आपको समझ में आ गया। What is touch sampling rate ये मैं आपको बता देता हूं। जब आपने कई बार देखा होगा कि पहले मोबाइल आए थे आपके कीपैड वाले, ठीक है, फिर आपके आए टच स्क्रीन वाले। तो टच स्क्रीन में क्या होता है, अक्सर कई बार हम मोबाइल को टच करते रहते हैं, लेकिन होता क्या है वो मोबाइल को टच तो होता है लेकिन उसके फंक्शन काम नहीं करते, या फिर वो बार बार जो भी हम फंक्शन को उसको इनपुट देते हैं वो उसको आउटपुट में कन्वर्ट नहीं करता है। ठीक है, यही टच स्क्रीन काम करता है। ठीक है ना, टच स्क्रीन रेट या touch sampling rate यही काम करता है। इसका मतलब क्या हुआ कि मोबाइल जो स्क्रीन है, touch sampling rate क्या होता है कि मोबाइल की जो स्क्रीन है वो बार बार सेंसर के थ्रू ये टच कर, ये देखती है कि उसको एक सेकंड में कितनी बार टच किया गया है। ठीक है, अगर मान लीजिए, और इसको भी हर्ट्ज में ही नापेंगे, यानी कि मोबाइल की स्क्रीन एक सेकंड में कितनी बार ये चेक करती है कि उसको कितनी बार चेक किया गया है, टच किया गया है, इसको हम कहते हैं touch sampling rate. आप टच करते रहें और मोबाइल मान लीजिए फंक्शन ही नहीं ले रहा है या उसका आउटपुट ही नहीं आ रहा है आपके इनपुट का, तो वो टच स्क्रीन रेट इसका मतलब खराब है। हम सोचते हैं इसका टच खराब हो गया, ऐसा नहीं होता। 60 हर्ट्ज तक के जो मोबाइल होते हैं, जैसा कि मार्केट में अभी हैं, हालांकि 90, 120, 140 के मोबाइल भी आ रहे हैं, 90, 40, 120 हर्ट्ज तक के आ रहे हैं touch sampling rate वाले भी, उनका लिंक मैंने वीडियो डिस्क्रिप्शन में दिया है, आप वहां से परचेज कर सकते हैं, वो मोबाइल अच्छे होते हैं। तो जितना कम टच, touch sampling rate होगा उतना मोबाइल आपकी टच स्क्रीन जल्दी खराब होगी, और जितना बढ़िया आपका touch sampling rate होगा उतनी ही स्क्रीन आपकी जल्दी चलेगी। अब Screen refresh rate के फायदे एक बार बता देता हूं आपको, फिर touch sampling rate के फायदे बताऊंगा। Screen refresh rate के फायदे क्या है? आपका मोबाइल स्मूथ चलेगा, आपके मोबाइल पे जो भी आप कंटेंट देख रहे हैं, चाहे आप वीडियो देख रहे हैं, चाहे आप मोबाइल में गेम खेल रहे हैं, वो उसके फोटोज वीडियोस आपको काफी अच्छे दिखेंगे और बहुत जल्दी स्मूथ करेगा वो, ठीक है। लेकिन ये आपकी बैटरी ज्यादा खाता है, ये बात आपको क्लियर रखनी है। कुल मिला के बेटर क्वालिटी आपको मिलेगी 90 हर्ट्ज या इससे ऊपर के screen refresh rate वाले मोबाइल में। अब touch sampling rate का क्या फायदा है? अगर आप 90 हर्ट्ज या इससे ऊपर वाले touch sampling rate के मोबाइल लेते हैं तो आपकी टच स्क्रीन जल्दी खराब नहीं होगी, एक बात ये आपको क्लियर रखनी है। दूसरी बात, आप जो भी इनपुट देंगे उसमें वो इनपुट फटाफट काम करेगा, फंक्शन फटाफट काम करेगा, ये इसके फायदे होते हैं। इसको टच सेंस भी कहते हैं। अब 60 हर्ट्ज का मतलब ये हुआ कि एक सेकंड में स्क्रीन ने 60 बार ये पता लगाया है कि उसको कितनी बार टच किया है। 90 हर्ट्ज का मतलब हुआ कि स्क्रीन ने एक सेकंड में 90 पर पता लगाया है कि उसने कितनी बार आपने टच किया है, ठीक है। अब टच सेंस से कैसे पता लग रहा है? मान लीजिए आपका मोबाइल 60 हर्ट्ज का है, ठीक है, आपका touch sampling rate मोबाइल का 60 हर्ट्ज है। इसका मतलब क्या हुआ कि आपने जो टच किया मोबाइल को, आपने जब मोबाइल को स्लैश किया, टच किया, ठीक है ना, स्लाइड किया, तो इसका मतलब यह हुआ 60 हर्ट्ज के मोबाइल में कि आपके सेंस जो है मोबाइल ने पकड़ा है 11.1 माइक्रो सेकंड में, ठीक है। तो 60 मेगा हर्ट्ज वाले में आपका सेंस कब तक काम करेगा? 11.1 माइक्रो सेकंड लेगा आपके टच को आउटपुट में तब्दील करने में। अब मान लीजिए आपका मोबाइल है कितना, 90 हर्ट्ज का, 90 हर्ट्ज touch sampling rate का, तो केवल 8.33 सेकंड ही आपकी कमांड को क्लियर करने में लगाएगा, ठीक है। और समझिए इसको ढंग से कि मान लीजिए आपका मोबाइल 60 हर्ट्ज वाला आपने लिया है touch sampling rate वाला, तो जब आप कमांड देंगे तो आपकी कमांड में टाइम लगेगा, इसको यूं समझिए, यानी कि 11.1 माइक्रो सेकंड लगता है। अगर और अगर आप 90 या इससे ऊपर वाला लेंगे मोबाइल, 90 या उससे 90 या 140 मेगा हर्ट्ज वाला आप मोबाइल लेंगे touch sampling rate वाला, तो आप उसको कमांड देंगे तो उस कमांड को क्लियर करने में या आप जो भी ऑप्शन चाह रहे हैं वहां तक पहुंचने में केवल 8.33 माइक्रो सेकंड लगाएगा और खराब भी जल्दी नहीं होगा। तो आप समझ गए होंगे दोनों में फर्क कि touch sampling rate क्या है और screen refresh rate क्या है। वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर जरूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। इसी तरीके के नए नए टॉपिक्स पर वीडियो मैं आपके लिए लाता रहता हूँ। आज के लिए इस वीडियो में इतना ही, ऐसे किसी यूजफुल वीडियो में फिर मिलूंगा, तब तक के लिए नमस्कार।